पिछले मॉड्यूल्स में हमने रेफरेंस लिस्ट के करैक्टरिस्टिक्स देखे थे कि वहाँ पे अगर आपको कुछ रेफरेंसेस लिस्ट बनानी है अपने थीसिस से तो उसके क्या बुनियादी असूल हैं। उनमें से एक चीज़ को हम यहाँ आपके सामने डिस्कस करेंगे। देखिए, रेफरेंस लिस्ट का ऑर्डर यानी ऑथर्स किस तरतीब से रेफरेंस में, वहाँ इतनी सी बात हमने कही थी कि ऑथर्स को अल्फ़ाबेटिकली लिखना है, रेफरेंस लिस्ट अल्फ़ाबेटिकल होगी। अब अल्फ़ाबेटिकल के अंदर कॉम्प्लिकेशंस कैसी हो सकती हैं, मिसाल के तौर पे आप इस स्लाइड के पहले दो देखिए रेफरेंस, दोनों का नाम एक ही है, यानी एक ही बंदे की पब्लिकेशंस हैं ए, और दोनों पब्लिकेशंस भी इत्तेफाक से उसने 2001 में ही छापी हैं। तो देखिए दोनों नाम सेम हो गए तो मैंने ईयर ऑफ पब्लिकेशन को देखना था, ईयर ऑफ पब्लिकेशन भी सेम हो गए, तो अब उसका एक पेपर जो है उसका पहला लफ्ज़ है कंट्रोल और उसके दूसरे पेपर का पहला लफ्ज़ है रोल्स। तो क्योंकि सी अल्फ़ाबेटिकली पहले आता है आर से, तो मैंने सी वाला ये डॉक्यूमेंट जो था जिसमें कंट्रोल से जो शुरू हो रहा था उसको पहले देना है अल्फ़ाबेटिकली और रोल वाले डॉक्यूमेंट को उसके बाद देना है। यानी ये वो एक मिसाल हो गई जिसमें मैंने आपसे किया था कि अगर ऑथर के नाम सेम हो जाएं, उसके बाद ईयर देखते हैं, अगर ईयर्स भी सेम हो गए तो फिर आर्टिकल के टाइटल का पहला लफ्ज़ देखते हैं। अगर यहाँ तो आर्टिकल के टाइटल का पहला लफ्ज़ बदल गया तो मैंने यहीं पे तरतीब तय कर ली। अगर आर्टिकल्स का पहला लफ्ज़ भी सेम होता यानी पहला अल्फ़ाबेट सेम होता तो फिर मैं इसके आगे जर्नल का नाम देखता कि किसका पहले शुरू हो रहा है अल्फ़ाबेटिकली, तो उसके हिसाब से तरतीब दे देता, जो भी नेक्स्ट चीज़ लिखी होती है उसके हिसाब से तरतीब दे देता। सो ये एक बात आपको पिछली जो जिक्र किया था उसी को समझाने के लिए ये एक और बात हमने इस तरीके से कर दी। अब आगे देखिए, तीन नाम आगे तीन, एक ही बंदे का नाम तीन दफ़ा आ रहा है। इसके बाद के से शुरू होता है, उसकी पब्लिकेशंस पहले वाली 1999 में है, दूसरी 2002 में है और तीसरी में उसके अलावा और भी ऑथर हैं। तो मैंने जब इनको अल्फ़ाबेटिकली ऑर्गेनाइज करना था, ऑथर नेम तो सेम था, लिहाजा सबसे पहले देखा इनका ईयर ऑफ पब्लिकेशन, तो इसका क्योंकि 1999 की एक पब्लिकेशन है, एक 2002 की है, तो 99 वाली पब्लिकेशन क्योंकि पहले थी तो वही से उसको तरतीब दे दिया, उसको पहले लिख लिया, 2002 वाली को बाद में लिख लिया। आगे देखिए पेपर के जो पहला पहला लफ्ज़ है उसके अल्फ़ाबेट्स को नहीं देखा।
इसमें इत्तेफाक है कि 99 वाले पेपर का जो पहला लफ्ज़ है वो फैक्टर एफ से शुरू हो रहा है लफ्ज़ और दूसरा पी से, तो अगर इनको भी देखना होता तो तरतीब यही रहती, लेकिन यहाँ जाने की ज़रूरत ही नहीं थी मुझे, क्योंकि ईयर ही फ़र्क हो गए थे, तो लिहाजा मैंने ईयर के लिहाज से उनको फ़र्क कर दिया। पुराना पेपर जो था वो पहले, बाद में छपने वाला बाद में आ गया। और तीसरा देखिए वो भी इसी का ही है, लेकिन तीसरे में इसके साथ को ऑथर्स हैं दूसरे, तो अब मैंने ईयर की तरतीब देखने की ज़रूरत ही नहीं समझी। दो पेपर उसके वहाँ आगे, तीसरा पेपर जिसमें उसके साथ मल्टीपल ऑथर्स हैं वो ऑटोमेटिकली तीसरे नंबर पे चला जाएगा, इररिस्पेक्टिव कि वो छपा कब था। फ़र्ज़ कर लें वो पेपर 1920 में छपा होता तो भी उसने यही आना था, वो पहले नंबर पे नहीं आना था, क्योंकि पहले नंबर पे सिर्फ उसके अपने नाम वाले पेपर हैं, को ऑथर्स के साथ जो है वो नीचे चले जाते हैं। और अब आखिरी मिसाल देखिए कि वो क्योंकि वैसे ही वाई से शुरू हो रहा है, उसको नीचे ही होना चाहिए था, और वो सबसे आखिर में लिखा हुआ है। और ये जो इस स्लाइड पे हर नाम से पहले बुलेट पॉइंट्स डले हुए हैं, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए डाले हैं कि ये अलहदा अलहदा चीज़ें हैं। जब आप अपने थीसिस में रेफरेंसेस बनाएंगे तो नामों से पहले कोई भी ये बुलेट का निशान या किसी तरह का कोई और निशान हम इस्तेमाल नहीं करते, सीधा नाम से शुरू करेंगे। और क्योंकि यहाँ तो साथ साथ लिखे हुए हैं तो मैंने इसलिए लगाया कि आपको अलहदा देखने में दिक्कत ना हो, लेकिन अगर ये मैं रेफरेंस लिस्ट बना रहा होता तो पहला रेफरेंस एक लाइन में तो नहीं आना था ना, वो उसकी टेक्स्ट चलता जाना था और दूसरी लाइन में भी उसे कंटिन्यू करना था। दूसरी लाइन में जब वो पहुंचता तो वो फिर बी के नीचे से शुरू नहीं होता, बल्कि बी से पांच स्पेसेस आगे छोड़ के तो टेक्स्ट शुरू होता, और इसी तरह फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, तो वो टेक्स्ट जो इंडेंट कर दिया जाता है उसकी वजह से उनमें फ़र्क नज़र आना शुरू हो जाता है कि ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है। तो लिहाजा वहाँ पे खुद ही नज़र आ जाता है कि पहला रेफरेंस कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तीसरा कौन सा है। ये बुलेट्स जो हैं इनकी ज़रूरत नहीं होती और ये नहीं डालने, ये सिर्फ इस स्लाइड पे आपके समझाने के लिए है।